काफ़ इंट्रेस्टिंग बात है ना अभी जो है वो Samsung Galaxy S10, S10 Plus और S10e लॉंच किये गे और अभी Samsung की तरफ से Samsung Galaxy Note 10 लॉंच किया जाने वाला है वो September में लॉंच किया दाएगा, October में लॉंच किया दाएगा तो बिना टाइम रेस किये चलते हैं वीडियो की तरफ दोस्तों यहां वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोग चोटी से रिक्वेस्ट करना चाहता हूं इस स्मार्टफून में बहुत ही ज्यादा मोडिफकेशन की जाएगी ऐसे फीचेज इंक्लूड किये जाएगे जो कि अभी तक किसी भी स्मार्टफून टेकनालोजी या स्मार्टफून में इंक्लूड नहीं कियेगे तो यहां को क्या कुछ इंट्रेस्टिंग देखने को मिल रहा है यहां इस स्मार्टफून में आपको बलड शूगर डिटेक्शन की सपोर्ट देखने को मिलेगी जिसकी वादा से आप अपनी डायबेटिक वैल्यू जो है वो इस पे जो है वो देख सकते हैं कि आपकी डायबेटिक वैल्यू कहां तक जा रही है यह एक बहुत ज़्यादा अच्छा फीचर है दूसरा इसका फीचर यह कि आप एर एक्टिव इस पे जो है उसकी स्पोर्ट देखने को मिलेगी आपको जिसका मतलब यह है कि आपकी एर में कितनी प्लूशन है उसे आप जो है वो डिटेक्ट कर सकते हैं आप जिस एरिया में रहते हैं उस एरिया में प्लूशन वैल्यू क्या है आपका एरिया जो है प्लूटेड है कि नहीं आपकी एर जो है वो कितनी प्यूरिफाइड है तो ये जो सबी चीज आ है ये बहुत ही जादा अची technology है जो कह आपको इस smart phone पे देखने को मिलेगी आपको blood pressure की support भी देखने को मिलेगी आपको blood pressure जो है वो इस smart phone पे detect कर सकते है जो कह आपकी medical history को आपकी medical health के लिए बहुत ही ज़ादा अच्छा है ये सब कुछ जानना और ये Samsung जो है वो सब भी अपना Samsung Galaxy S11 में include जरूर करेगा तो ये एक बहुत ही ज़्यादा अच्छी टेकनोलोजी है अगर Samsung इस टेकनोलोजी को अपने Samsung Galaxy S11 में launch करता है या include करता है तो ये एक बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात होगी इसके लावा जो सबसे ज्यादा highlight feature है smartphone का वो है transparency transparency आप सोच रहे होंगे कि transparency क्या है transparency ये है कि अभी तक कोई भी smartphone जो है वो transparent launch नहीं किया गया आपने काफी ज़्यादा images देखी होंगी Google पे कहीं पे कहीं पे आपने काफी ज़्यादा देखे होंगे कि smartphone को हाथ में पकड़े और आपका hand जो है वो उसके cross पे जो है वो नज़र आए इससे कहते है transparency तो यहां जो है वो Samsung claim करता है कि वो इस technology को लेके आएगा आपको Samsung Galaxy S11 में S11 Plus में transparent जो है वो support भी देखने को मिलेगी इसके वादा से आप अपने hand को जो उसके पार smartphone के देखने को मिलेगा मतलब कि यह smartphone fully जो है वो glass लाउंच किया जाएगा लेकिन अभी तक यहां यह मुझे समझनी आ रहा कि अगर यह smartphone जो है वो glass के साथ लाउंच किया जाता है यह transparent इसमें facility परवाइड की जाती है sensing की तरह से तो यह वहां battery यहां जो भी internal board है smartphone का वो कहां जाएंगे वो नजर आएंगे यह नहीं उन्हें कैसे transparent किया जाएगा तो यह तो अब next की बात है हम देखते हैं कि sensing इस technology को लेके आता है यह नहीं तो इस smartphone में आपको जो processor देखने को मिलेगा वो processor आपको देखने को मिलेगा 5nm बेस परसेसर मतलब कि आपको 9a25 परसेसर देखने को मिलेगा जो के Samsung का अपना ही processor है Samsung Exynos 9825 जो के एक बहुत ही ज्यादा पावरफुल परसेसर है 5nm बेस परसेसर है और शायद यह Samsung का पहला आसा smartphone हो जो 5nm technology के साथ launch किया जाए इस smartphone के बारे में बात करते हैं इस smartphone में आपको 14 to 15 GB की RAM देखने को मिलेगी आपको 512 GB की इंटनर स्टोरेज देखने को मिलेगी और यह पहला ऐसा smartphone होगा जब 14 to 15 GB की RAM के साथ launch किया जाएगा तो इसके लावा इस smartphone के बारे में बात करें कि यह design wise कहता है तो design wise मैंने आपको बताया कि यह smartphone transparent होगा इस smartphone में आपको buttonless design देखने को मिलेगा आपको curved edges देखने को मिलेगे और बहुत ही ज्यादा unique design देखने को मिलेगा मतलब कि smartphone technology overall changed तो यहां हम बात करते हैं smartphone के बारे में इस smartphone में आपको बहुत ही ज्यादा अची technology के साथ in display fingerprint sensor देखने को मिलेगा बहुत ही ज्यादा अची face ID की support भी देखने को मिलेगी इसके लावा smartphone में जो आपको headphone jack देखने को मिलेगा वो बिल्कुल भी नहीं देखने को मिलेगा dual stereo speakers देखने को मिलेगे आपको यहां USB type C port देखने को मिलेगी जिसमें आपको fast charging और wireless charging की support देखने को मिलेगी साथ reverse charging की support भी देखने को मिलेगी इस smartphone के बारे में बताया जाता है कि इस smartphone में आपको 10 minutes में 100% battery life प्रवाइड कर सकता है इसमें इतनी fast charging की support प्रवाइड करेगा sensing Samsung overall smartphone technology को change करता है वो जब भी कोई नई technology आती है वो Samsung ही ले के आता है तो हम देखते हैं कि ये transparent smartphone जो है वो transparent technology में क्या perform करता है smartphone technology में क्या बबार ले गयाता है यह तो आप बारे वाला time भी बताएगा इसके लाब़े smartphone के बारे में बात करें तो smartphone में आपको बहुत ही ज्यादा और अच्छे features देखने को मिलेंगे आपको camera performance का बताता चलूँ कि यहां आपको in display ही camera performance देखने को मिलेगी आप अपने cameras को जो है वो आप देख नहीं पाएंगे वो invisible होंगे आपको अपनी cameras का पता ही नहीं चलेगा ऐसे cameras जो हैं वो smartphone में launch किया जाएंगे include किया जाएंगे जो क्योंकि ये एक transparent smartphone होने वाला है sensing की तरफ से और ये एक बहुत ही ज्यादा अची technology है बहुत ही ज्यादा अची बात है sensing की तरफ से और जब ये smartphone जो है वो transparency के साथ launch किया जाएगा तो इसमें आपको price भी काफी ज्यादा high देखने को मिलेगी और अगर हम price की बात करें तो ये smartphone जो है वो आपको 1400 डालर तक देखने को मिलेगा जो के काफी ज्यादा high price है और अगर हम बात करें के एक नए technology की तो जो sensing की तरफ से sensing की लेक्षी फोल्ड लाउंच किया गया वो पहला ऐसा smartphone था जो फोल्ड के साथ लाउंच किया गया और ये पहली बार जो है वो technology जो है वो include की गई थी तो ये smartphone सैंसिंग की दरफ से flop हो गया लेकिन हम देखते हैं कि ये transparent smartphone में सैंसिंग क्या करता है हमें क्या कुछ देखने को मिलता है और ये smartphone जो है वो आपको February या March में देखने को मिलेगा 2020 में अगर आपको ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा शेर कीजिएगा कमेंट कीजिएगा और comment section में जरूर बताएगा कि इस smartphone से आपक्या expect कर सकते हैं इस smartphone के बारे में आपकी क्या opinions है तो दोस्तों इसी के साथ मैं चाहता हूँ आपसे इजाज़त, अल्लाहाफीज, टेकिए